है अेलो एन वेल्कम टू मैं चैनल है 26 मेरे चैनल है 26 में आपका स्वागत। और कल मृण घर पे थी तो कल मैंने ये एक रजाई से लिये और जो की सिल्क त१ की साड़ी से ॉस तरह से बॉर्डर वाली जी साड़ी होती है उससे मैंने सिला यह इस तरह की और तो यह मैंने सिला और अभी मैंने इसको भराया नहीं है और इसमें अभी जो वह होती है नाइलोन वाली जो रूय होती है सिंथेटिक फाइबर जो होता है उसी को मुझे फिल कराना है और यह डबल बेट की रजाई मैंने बनाई है हंड्रेड बाए 90 इंचेस की और जो भी खोल आते स्टेंडर्ड साइज के उसके हिसाब से मैंने बनाई है और यह भर जाएगी और उसके बाद में आपको भरने के ब है तो यह पैले बनाते में का जोटन पूकर दाखे का द yang यह जो जो है फिल करने देना है को रजाई आप दो उसको डिखा विगा तो तो यह जो है रजाई अब भर के आ गई है और यह देखिए साड़ी की रजाई है और बहुती खुशूरत लग रही है यह अंदर से इस तरह की है और उपर से यह साउट सेल की साड़ी थी तो उपर से इस तरह की है और मुझे लग रहा है ऐसा कि रूई जादा हो गई है मैंने साड़े तीन केजी रूई डलवा दी थी और मुझे थ्री ही केजी डर्वानी चाहिए थे मुझे लगा कुईन साइज की रजाई है तो साड़े तीन केजी साही राएगा बट ज्यादा हो गई है तो यह मैंने रजाई अपने पूरे बिस्तर पे बिचा दिया है और यह देखिए कि यह पूरे बैड की चोड़ान से लगभग जाद ही है थोड़ी बाहर निकली हुई है और पीछे की ओर से यह इस टाइप से दिख रही है यह और फ्रंट से यह है तो इसको मैंने आपको दि आया है और थोड़ा से कप्ला कम पड़ा था तो मैंने इसमें यहां पे जगा जोड़ भी आया है बीच में तो यह यहां पे देखिए थोड़ा समने यह यहां पे जो पल्ले वाला कप्ला है वो बीच में यहां पे लगाया है तो इससे एक यह डिजाइन टाइप में हो गय तो पीछे आली साड़ी थोड़ी बड़ी थी और आगे आली साड़ी थोड़ी छोटी थी तो इतना पीस यह लगाना पड़ा और बहुत ही खुबसूरत रजाई बनके त्यार हुई है यह देखिए दूर से लुख और इसमें मुझे साड़े तीन किलो मैंने डलवाई है और जो कि 230 के हिसाब से मुझे मिली थी 230 पर केजी और शाड़े तीन सो रूपए इसकी गुथाई का लगाए शाड़े तेन सो रूपए तो कुल जित्ता भी हुआ था उसको मैंने उन्होंने बताया था कुछ साड़े ग्यारा सो कुछ आइसे कुछ बताया था तो मैंने उनको 1100 दिया 500 एडवांस दिया था और 600 बाद में दिया और इतने में 600 कॉस्ट ना 1100 मेरी रजाई बनके त्यार हो गई है और एक वेस्ट मेटेरियल से यह रजाई बनी है जो कि बहुत ही खुबसूरत लग रही है और यह यहां पर देखिए इसी तरह से इसमें थोड़े से स्टे प्रेशन हो गया था तो फाइनली रजाई बनके त्यार हो गई आपको कैसी लग रही है कमेंट पाफ से बताईएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा तो पूरी ठंडी की चुट्टी में यही एक प्रोड़क्टिव काम हुआ है कि यह रजाई म